नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इमेज फील्ड का जो इस्तेमाल है वो कैसे किया जाता है। दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियो ट्यूटोरियल में मैंने आप लोगों को बाउंड फील्ड बताया था और उससे पहले वाले वीडियो ट्यूटोरियल में मैंने आप लोगों को टेम्पलेट फील्ड के अंदर आइटम टेम्पलेट बताया था। तो, तो टेम्पलेट फील्ड अभी पूरा नहीं हुआ है, उसमें सिर्फ मैंने आप लोगों को आइटम टेम्पलेट ही बताया है। तो आज मैं बताऊंगा आप लोगों को, जैसे कि बाउंड फील्ड है, टेम्पलेट फील्ड है, वैसे ही एक इमेज फील्ड भी होता है। देखिए जैसे कि यहाँ पर है, जैसे कि आप लोग लेस देन वाला साइन लगाते हैं तो यहाँ पर देखिए आप लोगों के पास टेम्पलेट फील्ड है, इमेज फील्ड है। यहाँ पर इमेज फील्ड जो है मैं आप लोगों को शो करना चाहता हूँ। तो इमेज फील्ड मैंने दिया, आ, मैं जैसे ही डाटा लिखता हूँ तो डाटा इमेज यूआरएल फील्ड आता है, उसमें आप लोगों को क्या पास करना है, इस यहाँ पर आप लोगों का यूआरएल पूछ रहा है ये, और आप लोगों का जो यूआरएल है वो सेव है आप लोगों के इमेज नाम से कॉलम में। आप लोग देखेंगे कि जैसे ही मैं एम्प्लॉय टेबल को शो कर रहा हूँ तो यहाँ पर मेरी इमेजेस जो हैं वो यहाँ इस यूआरएल पर सेव हैं जो कि इमेज फोल्डर के अंदर हैं। तो आप लोग कह सकते हैं कि इसको मैं कौन सा फोल्डर का नाम दे दूंगा, कॉलम का नाम दे दूंगा इमेज का। अब बात आती है कि मेरी इमेजेस जो हैं वो सारी की सारी बड़ी हो जाएंगी, जितनी इमेज की साइज़ है उस हिसाब से हमारी साइज सेट हो जाएगी। देखिए जैसा कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इसका हेडर टेक्स्ट और यहाँ पर लिख देता हूँ पिक्चर्स। हेडर टेक्स्ट के बारे में आप लोगों को पता ही है जो आप लोगों को वो हेडर के अंदर शो होने वाला है। तो यहाँ पर पिक्चर्स है, यहाँ पे डाटा बाउंड हो चुका है। अब देखिए इसका जो बाउंड करने का जो तरीका है वो तो इसका सेम ही है कि पेज लोड के अंदर हम लोगों ने ग्रिड व्यू को बाइंड किया है, तो ये पूरे के पूरे डाटा ही हम लोग यहाँ से निकाल रहे हैं, कोई इंडिविजुअल डाटा हम लोग ना नहीं से निकाल रहे हैं। तो बाउंड करने का तरीका यही है और उसको जो डिज़ाइन करने का तरीका है उसका यही है। ध्यान रखिए आप लोग बाउंड फील्ड पे कभी भी इमेज को यहाँ पर शो नहीं कर सकते, क्योंकि इमेज जो शो होती है वो इमेज पे ही शो होती है। तो आप लोग ऐसा करें, इसके लिए इमेज को शो करने के लिए इमेज फील्ड लें। देखिए जैसे कि मैंने टेम्पलेट फील्ड के अंदर आइटम टेम्पलेट लिया था, तो यहाँ पे भी मैंने इमेज पी इमेज ही लिया था, लेबल नहीं लिया था। ठीक है, तो आप लोग इसको चेक कर सकते हैं कि इमेज कैसे शो होगी ग्रिड व्यू के अंदर। लेकिन यहाँ पर इमेज की जो साइज़ है दोस्तों वो उतनी ही होगी जितनी की एक्चुअल इमेज की साइज़ है। आप लोग उसे कम और ज़्यादा जो है वो नहीं किया है आप लोगों ने। देखिए इमेज की साइज़ कितनी बड़ी है, जबकि हम लोगों को इसमें हंड्रेड इंटू हंड्रेड में ही दिखाना होता है। तो आप लोग यहाँ पर लिखें, दो विड्थ आप लोगों को दिखाई देंगी, एक तो कंट्रोल की दिखाई देगी और एक आइटम की, जो आइटम उसके अंदर है उसकी, और कंट्रोल जिसके ऊपर वो शो हो रहा है यानी इमेज की। तो आप लोग दोनों की ही सेट जो है वो सेम कर दीजिए। आइटम स्टाइल विड्थ आप लोग हंड्रेड कर दीजिए देखिए, और उसके बाद में आप लोग जो है विड्थ जो है हाइट जैसे मैं सेट कर रहा हूँ, आइटम स्टाइल हाइट जो है वो मैं हंड्रेड कर रहा हूँ। अब देखिए आप लोग इसको सेव कीजिए और इसको रिफ्रेश कीजिए, व्यू कीजिए।
जो आप लोगों की जो साइज़ है वो अभी नहीं हुई है क्योंकि कंट्रोल की जो साइज़ है वो वेरी कर रही है। तो आप लोग क्या करें, फिर से यहाँ पर लिखिए विड्थ, देखिए कंट्रोल स्टाइल विड्थ ये लिखा हुआ है, उसमें आप लोग हंड्रेड कर दीजिए और control style height, control style height, ठीक है, इसमें आप लोगों को कितना करना है हंड्रेड। अब देखिए आप लोगों का जो रिजल्ट है वो आप लोगों के अकॉर्डिंग होगा कि आप लोगों ने हंड्रेड हंड्रेड उसकी कंट्रोल की जो साइज़ है वो सेट कर दी है। ये देखिए हंड्रेड एंड हंड्रेड में आ गया है और आप लोगों का जो रीजन विजन है वो क्लियर आप लोगों को दिखाई दे रहा है। तो इस प्रकार आप लोग जो है इमेज की हाइट एंड विड्थ जो है वो सेट कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। ध्यान रखिएगा इसको बाउंड करना ज़रूरी है। आप लोगों को बाउंड कहाँ से करना है, ये कोड बिहाइंड फाइल से ही, हमेशा कोड से ही आप लोगों को बाइंड करना है। और सही तरीका आप लोगों को अभी बताएंगे कि एक्चुअल में कैसे क्लासेस का यूज़ किया जाता है, कैसे सी शार्प में प्रोजेक्ट बनाया जाता है, सभी चीज़ें। लेकिन प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जितना आप लोग हमें हौसला देंगे उतना ही आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा। धन्यवाद।